ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया को अक्सर कई कारकों के कारण परमाणु सर्वनाश की स्थिति में अपेक्षाकृत सुरक्षित स्थान माना जाता है। ऑस्ट्रेलिया भौगोलिक रूप से अलग थलग है, जो अन्य प्रमुख भूमि से बहुत दूर स्थित है। इस अलगाव का मतलब है कि दुनिया के अन्य हिस्सों में होने वाले परमाणु संघर्ष की स्थिति में ऑस्ट्रेलिया तक सीधे परमाणु गिरावट की संभावना कम है। विशाल दूरी और पानी के बड़े समुद्र प्राकृतिक बाधाओं के रूप में कार्य करते हैं। ऑस्ट्रेलिया में कई अन्य देशों की तुलना में अपेक्षाकृत कम जनसंख्या घनत्व है। लगभग 25 मिलियन लोगों की आबादी एक विशाल भूभाग में फैली हुई है। लोगों के लिए भीड़भाड़ के बिना आश्रय और संसाधनों को खोजने के लिए अधिक जगह है, जो एक महत्वपूर्ण मुद्दा बन गया है। यह संभावित रूप से व्यक्तियों और समुदायों को परमाणु घटना के बाद का बेहतर सामना करने में मदद कर सकता है। ऑस्ट्रेलिया प्राकृतिक संसाधनों में समृद्ध है, जिसमें खनिज, कृषि योग्य भूमि और ताजे पानी के भंडार शामिल हैं। ये संसाधन परमाणु सर्वनाश के बाद जीवित रहने और समाज के पुनर्निर्माण के लिए महत्वपूर्ण होंगे। देश की विशाल कृषि भूमि संभावित रूप से एक महत्वपूर्ण आबादी का समर्थन कर सकती है और इसकी खनिज संपदा का उपयोग व्यापार और विकास के लिए किया जा सकता है। ऑस्ट्रेलिया में कई अन्य क्षेत्रों की तुलना में अपेक्षाकृत स्थिर राजनीतिक वातावरण है। देश में एक अच्छी तरह से स्थापित लोकतांत्रिक प्रणाली, कानून का शासन और मजबूत संस्थान हैं। एक बड़ी वैश्विक तबाही के सामने ये कारक अधिक व्यवस्थित प्रतिक्रिया और प्रभावी शासन और संसाधन आवंटन की उच्च संभावना में योगदान कर सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया के पास एक सक्षम सैन्य और खुफिया तंत्र है। हालांकि यह परमाणु सर्वनाश के प्रभावों से पूरी तरह से रक्षा नहीं कर सकता है, यह बेहतर स्थितिजन्य जागरूकता, प्रारंभिक चेतावनी प्रणाली और परमाणु हमले के प्रभाव को कम करने के संभावित उपायों में योगदान दे सकता है। यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि कोई भी जगह परमाणु सर्वनाश के परिणामों से पूरी तरह से प्रतिरक्षा नहीं हो सकती है और इस तरह की घटना के बाद विनाशकारी और जटिल होगा। हालांकि ऊपर उल्लिखित कारकों से पता चलता है कि ऑस्ट्रेलिया के पास कुछ फायदे हो सकते हैं जो संभावित रूप से अन्य क्षेत्रों की तुलना में जीवित रहने और बचने की संभावना को बढ़ा सकते हैं।
इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
ऑस्ट्रेलिया को अक्सर कई कारकों के कारण परमाणु सर्वनाश की स्थिति में अपेक्षाकृत सुरक्षित स्थान माना जाता है।
इस तरह की और वीडियो के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें।
ऑस्ट्रेलिया भौगोलिक रूप।
इस वीडियो को देखने।